Hey guys, what's up? I hope आप सब लोग ठीक होंगे, मेरा नाम है किरन तो दोस्तो आप लोगों ने एक चीज नोटिस किया होगा कि आजकल हर दूसरे दिन कोई ना कोई नया स्मार्टफोन मार्केट में लाँच होते जा रहा है तो वैसे ही इस बार भी, मतलब नवंबर मन्थ में काफी सारे नए स्मार्टफोन मार्केट में लाँच होने वाले है तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ Top Upcoming Smartphones in November मन्थ तो अगर आप लोग इस मन्त में कोई नया स्मार्टफोन खरीदने का सोच रहे हैं तो इस वीडियो को end तक जरूर देखना है तो सबसे पहला जो स्मार्टफोन है वो है Redmi Note 6 Pro जो की officially Redmi Note 5 Pro का successor है बट honestly ये phone इतना भी कुछ खास नहीं है क्योंकि इसमें हमें notch display तो मिल जा रहा है dual front camera 20 plus 2 megapixel के साथ बट बाकी इसके अलावा सब कुछ सेम है Redmi Note 5 Pro जैसे और इसका price भी कुछ 15-16,000 के आसपास ही होने वाला है बट आज के competition को देखते हुए ये phone कुछ इतना खास नहीं लगता बाकी इसके launch के अगर बात करें तो ये launch हो रहा है 10-20 November के बीच में बट इसका exact date तो अभी तक officially announce नहीं हुआ है बट हो सकता है ये phone हमें 12 November को देखने को मिल जाए and अब जो next smartphone है वो आ सकता है Realme की तरफ से जिसके बारे में इतना कुछ खास details तो निकल के नहीं आया है बट ये पक्का है ये phone अब तक के Realme के जितने भी smartphone आया है उन सब में से सबसे ज़्यादा powerful होने वाला है क्योंकि इसमें हमें MediaTek का latest processor Helio P70 देखने को मिलने वाला है तो मतलब ये phone कुछ 15 से 20 हजार के बीच में हो सकता है जहां तक बात रही इसके launch की तो हो सकता है ये phone number के end तक launch हो जाए तो अगर आप लोग इस मन्त में कोई phone लेने का सोच रहे हैं तो इस phone का wait करना तो बनता है बाकि जो next smartphone है वो आ रहा है Samsung की दरफ से Samsung A9 जिसमें हमें 6.3 इंचेस का full SD plus डिस्पले इसने प्रेकर 660 प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है 24 मेगा पिक्सल के front camera and 4 rear cameras के साथ जो इसका highlighting feature भी है बाकि इसमें हमें 3800 mAh का battery देखने को मिल जाएगा वैसे देखा जाए तो ये phone बहुती कमाल का है बट Samsung इसका price काफी high रखने वाला है मतलब इसका price कुछ 32-35,000 के आसपास हो सकता है जो की बिल्कुल भी value for money नहीं होगा एड़ जो next smartphone है वो है Nubia Red Magic तो अगर आप gamer हो और gaming के लिए कोई smartphone लेने का source रहे हो तो ये phone आपके लिए एक perfect choice हो सकता है क्योंकि इसमें आपको 6 inches का full HD plus display, snapdragon 835 processor, 24 megapixel का rear camera और 8 megapixel का front camera देखने को मिलने वाला है 3800 mAh की बैटरी के साथ ये confirm है कि इसका price 30,000 के नीचे ही होने वाला है जहां तक बात रही इस phone के launch की तो ये phone दिवाली के जस्ट बाद ही launch होने वाला है and अब इसके अलावा काफी leaks निकल के आ रहे हैं कि Nokia X7, मतलब Nokia 7.1 Plus भी November मन्थ में launch हो सकता है but honestly मुझे नहीं लगता कि ये phone November मन्थ में launch होगा मेरे according ये phone थोड़ा और लेट हो सकता है and chances है कि इस phone का नाम Nokia 7.1 Plus ना हो मतलब इसका नाम Nokia 8.1 भी हो सकता है या फिर हो सकता है Nokia 8.1 Plus के नाम से आ जाए वैसे इसमें हमें 6.18 इंचेस का Full HD Plus डिस्पले Snapdragon 710, 12 प्लस 13 Megapixel का Dual Rear Camera and 20 Megapixel का Front Camera देखने को मिलने वाला है 3500 mAh की बैटरी के साथ तो देखते हैं कि ये phone कब launch होता है बड़ जब भी हो अगर इसका price ठीक रखा गया तो ये phone काफी tight competition दे सकता है बाके smartphones को अब जो next smartphone है वो आ रहा है Huawei की तरफ से जो है Mate 20 Series इसमें हमें 3 अलग-अलग smartphone मिलने वाले हैं अलग-अलग price range में जिसके specifications कुछ उपर नीचे हो सकते हैं बड़ Tino में ही हमें Kirin 980 processor और triple rear camera देखने को मिल जाएगा मतलब ये phone काफी powerful और काफी अच्छा होने वाला है तो देखते हैं कि ये phone किस price में launch होता है बड़ जिस भी price में launch हो ये phone काफी कमाल का होने वाला है तो अगर आप लोग कोई flagship smartphone लेने का सोच रहे हैं तो इन phone का आप ज़रूर वेट कर सकते हैं और कुछ news ऐसी भी आ रही है कि OPPO और वीवो की तरफ से भी कुछ smartphone launch हो सकते हैं इस महीने में बड़ कौन से smartphone launch होने वाला है ये details अभी तक निकल के नहीं आए बड़ दोनों companies की तरफ से at least एक smartphone तो पका launch होगा इस महीने में अब देखते हैं कि कब और कौन से smartphone launch करती हैं ये companies तो दोस्तों बस यही कुछ अच्छे smartphone थे जो इस मन्थ में launch होने वाले तो आप लोग मुझे comment करके जरूर बताना कि इन में से आप लोग कौन से phone का wait कर रहे हो तो बस आज के लिए इतना ही I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को like जरूर करिएगा और ऐसे interesting वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाती रहूंगी तो चैनल को subscribe करना मत भूलेगा